Hello everyone, welcome back to my channel. कहानी की शुरुआत में हमें चंगे यूनिवर्सिटी के रॉक क्लाइंबिंग क्लब को दिखाया जाता है। इस क्लब में कहानी का मेन हीरो शियादी भी था। कोई इनकी वीडियो ले रहा था तो शियादी का एक फ्रेंड जिसका नाम है फनियांग, वो अपने बारे में कुछ बता रहा था। वो कहता है कि कल मेरी बहन शाओलिन का बर्थडे है और हम जल्दी ही वेन्यू पर्वत की चोटी पर पहुंच जाएंगे। हम यहाँ इसी ठंडे पहाड़ पर मेरी बहन का बर्थडे सेलिब्रेट करने वाले हैं। तभी ही शाओलिन को हम देखते हैं, एक्चुअली में वहीं उन लोगों की वीडियो को शूट कर रही थी। फिर शियादी वेन्यू पर्वत की चोटी को देखता है एंड अचानक से ही सीन पलट जाता है। वो एक गहरी क्लिफ को देख रहा था क्योंकि उसमें गिरने के बाद फनियांग की मौत हो चुकी थी। वो इस बुरे सपने से उठ जाता है क्योंकि अभी वो हिप्नोसिस के जरिए अपनी पुरानी यादों को देख रहा था। वो अपने किसी फ्रेंड यून से कह रहा था कि मुझे पता है कि मेरा ट्रॉमा इन सारी चीज़ों से ख़त्म नहीं होने वाला है, तो प्लीज़ आगे से तुम ना किसी भी डॉक्टर को मत बुलाना। एक्चुअली मैं जब से फनियांग मरा है तब से ही शियादी को ऊंचाई से डर लगने लगा है। वो तो थर्ड फ्लोर से भी नीचे देखने को डरता है। आगे हम कहानी की फीमेल लीड लिन फेंग को देखते हैं। वो भी चांगे यूनिवर्सिटी में ही पढ़ाई करती थी। आज कॉलेज में एक इवेंट होने वाला था तो वो इधर उधर घूम रही थी। लिन फेंग है तो एक लड़की, पर लड़कियों जैसे एक भी गुण उसमें नहीं है। वो बिल्कुल लड़कों जैसी थी। आनी उसकी बेस्ट फ्रेंड थी। वो कहती है कि तुम्हें क्लाइंबिंग क्लब में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट क्यों है? उसको तो शियादी ने पाँच साल पहले ही ख़त्म कर दिया है, पता नहीं तुम्हें रॉक क्लाइंबिंग का इतना ज़्यादा शौक क्यों है। तो लिनफेंग कहती है कि बचपन से ही ये मेरा सपना रहा है और शियादी उसकी तो मैं फ़ैन हूँ, तो आज जब वो आएगा तो मैं उसे मना ही लूँगी कि हम एक नया क्लब खोलने के लिए जा रहे हैं, तो वो हमारा कोच बन जाए। शियादी भी पाँच सालों के बाद चंगी यूनिवर्सिटी में आता है। उसके साथ शाओलिन भी आई थी, फनियांग की बहन। शियादी को तो शाओलिन में कोई भी इंटरेस्ट नहीं था, पर शाओलिन ही हमेशा उसे चिपकती रहती है क्योंकि वो उसे पसंद करती है। शियादी जिस रूम में रुकने वाला था उसमें लिनफेंग पहुंच जाती है एंड प्रैक्टिस कर रही थी कि वो शियादी को कैसे कहे कि वो उसका कोच बन जाए। शियादी उस रूम में आता है। वो सोचता है कि लगता है कि वो गलत रूम में आ गया है, पर जब वो रूम का नंबर देखता है तो वो कहता है कि वो सही रूम में आया है। लिनफेंग जल्दी जल्दी भागने के चक्कर में उसके सामने ही गिर जाती है। शाओलिन उसके कपड़ों को देखकर कहती है कि लगता है कि तुम यहाँ की स्टाफ हो, तो जल्दी से मेरे लिए पेंट लेकर आओ। तो वो कहती है कि ठीक है, मैं अभी लेकर आई। जब वो वापस आती है तो आनी उसे कहती है कि क्या तुमने शियादी से बात की, क्या वो हैंडसम है, क्या वो क्यूट है? तो लिनफेंग कहती है कि मेरा तो उसके सामने बहुत बड़ा पोपट हो गया। उसके साथ उसकी गर्लफ्रेंड शाओलिन भी थी, तो मैं उसे नहीं बता पाई। आनी उसे मारकर कहती है कि तू उल्लू की पट्टी, आगे से उसे पूछ कर ही आना, अगर नहीं वापस आई तो मैं ही तुझे मार दूंगी। आगे लिन फेंग जाती है पेंट लेकर शाओलिन के पास, तो शावलिन उसे फिर से ऑर्डर दे देती है कि जल्दी से मेरे लिए कॉफ़ी लेकर आओ। तो लिनफेंग वहाँ से चली जाती है। शावलिन दो टी शर्ट में हार्ट बना रही थी ताकि वो दो T shirt couple T shirt लगे। शियादी को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था, पर वो शावलिन को इस तरह से मना भी तो नहीं कर सकता था, क्योंकि शियादी फनियांग की मौत का कारण खुद को समझता है एंड शावलिन का उसके अलावा इस दुनिया में और कोई नहीं है, तो वो बस उसे झेल रहा था। लिनफेंग जब कॉफ़ी लेकर आती है तो गलती से शावली कॉफ़ी को छोड़कर पेंट ही पी लेती है। ये देखकर शियादी उसके पास आता है, पूछता है कि तुम ठीक हो। वहाँ पर इवेंट शुरू होने वाला था। इवेंट में शियादी को अपनी एक स्पीच देनी थी। प्रोफेसर उसे बुलाने के लिए आते हैं तो शियादी वहाँ से चला जाता है। शियादी के जाने के बाद शवली लिनफेंग की ओर गुस्से से देखती है। इवेंट में शियादी जैसे ही अपनी स्पीच बोलना स्टार्ट करता है, उससे पहले ही लिनफेंग का एक बेस्ट फ्रेंड चियानली वो स्क्रीन पर वही वीडियो चला देता है। उस वीडियो में फनियांग भी था। फनियांग को देखकर शियादी थोड़ा अनकंफर्टेबल हो जाता है एंड वो स्पीच को अधूरी ही छोड़ देता है। जब वो बाहर जाता है तो उसे उसका फ्रेंड लिमिंग मिलता है। वो शियादी से शवली के बारे में पूछ रहा था तो वो कहता है कि शवलिन यहाँ पर नहीं है। दरअसल लिमिंग की दिलचस्पी शवलिन में थी, पर शवलिन वो तो शियादी को पसंद करती थी, पर शियादी उसे किसी में भी इंटरेस्ट नहीं था। तभी ही कुछ रिपोर्टर आकर उस वीडियो के बारे में शियादी से पूछने लगते हैं। लिनफेंग को बाहर जाना था, पर जब वो शियादी को देखती है तो वो चियानली से कहती है कि तूने इतना बड़ा कांड कर दिया, अब मैं बाहर कैसे जाऊँ? तुझे किसने कहा था कि तू बीच में ही उस वीडियो को प्ले कर दे? आगे वो दोनों बैनर के जरिए छुपते छुपाते जा रहे थे, पर वो बैनर लिनफेंग के हाथ से गिरता है एंड सीधा शियादी के ऊपर जाने वाला था, पर शियादी अपने आप को बचा लेता है। जब वो लिनफेंग को देखता है तो वो कहता है कि फिर से तुम। रिपोर्टर्स के जाने के बाद लिनफेंग कहती है कि उस वीडियो को हमने ही प्ले किया था, माफ़ कर देना हमें, हमें नहीं पता था कि तुम उस वीडियो को देखने के बाद थोड़ा हर्ट हो जाओगे। शियादी कहता है कि सॉरी, हर बार काम नहीं आता, तुमने पहले ही किसी को हर्ट कर दिया है। इतना कहते ही वो जाने लगता है तो लिनफेंग फिर से उसे रोकती है। तभी ही टीचर आकर उसे डांटते हैं कि लिनफेंग तुम यहाँ कर क्या रही हो, तुम्हें तो स्टाफ भी किसी ने नहीं बनाया था, फिर तुमने स्टाफ के कपड़े क्यों पहने हैं, इस बात की तुम्हें सज़ा मिलेगी। आगे वो घर आ जाती है। घर में बैठे बैठे वो सोच रही थी कि उसे माउंटेन क्लाइंबिंग इसीलिए करनी है क्योंकि उसकी माँ ने उसे कहा था। जब वो चांगहे यूनिवर्सिटी में आई तो वो शियादी की फ़ैन बन गई थी, पर उसके डैड उसे मना करते हैं कि तुम्हारी माँ इस वजह से मरी है तो तुम्हें इस सपने को भूल जाना चाहिए, पर वो उसे तो माउंटेन क्लाइंबिंग किसी भी हालत में करनी थी। उसके अंदर इस बात का जुनून बन चुका था। लीमिंग ने उस वीडियो में से अपने फ़ोन में कुछ फ़ोटोज़ खींच लिए थे तो घर आकर वो देख रहा था। उसे एक फ़ोटो में कुछ गड़बड़ लगती है एंड उसे शक होने लगता है कि फनयांग जो मरा है उसमें कहीं ना कहीं हाथ शियादी का है। वो पुरानी बातों को याद करता है। वो पहला पहाड़ की चोटी पर पहुंच गया था एंड तब कोई भी उसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहा था। जब वो वापस आया तो उसका पैर टूट गया था एंड वो अभी हॉस्पिटलाइज था। शियादी उसे कहता है कि मुझे माफ़ कर देना, फनयांग अब जिंदा नहीं रहा। ये सुनकर लीमिंग को तब शियादी पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया था। अगले दिन लीमिंग जाता है लिनफेंग से मिलने के लिए। वो कहता है कि तुम तीनों क्लाइंबिंग क्लब को फिर से शुरू करना चाहते हो, तो ये तीनों कहते हैं कि हाँ, एक्चुअली में लीमिंग उनके क्लब को स्पॉन्सर कर रहा था, तो वो यहाँ पर उनसे मिलने के लिए आया था। लीमिंग एक बहुत बड़ी कंपनी का सीईओ है, तो वो अपनी कंपनी के कुछ प्रोडक्ट इनको फ्री में यूज़ करने को देता है। आगे लिन फेंग शियादी को ढूंढने के लिए जाती है। वो उसकी कार में ताकाझाकी कर रही थी, तो शियादी कहता है कि तुम क्या देख रही हो, तो वो डर जाती है। शाओलिन आकर कहती है कि तुम तो वही कल वाली लड़की हो ना। तो लिनफेंग कहती है कि मैं यहाँ पर शियादी से माफ़ी मांगने के लिए आई हूँ। तो शियादी कहता है कि मैंने तुम्हें माफ़ किया, चलो अब निकलो यहाँ से। तो लिनफेंग उसे हिम्मत जुटा कर कह देती है कि हम लोग क्लाइंबिंग क्लब को फिर से शुरू करने के लिए जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप हमारे कोच बन जाइए। यह सुनकर शियादी को काफ़ी ज़्यादा उस पर गुस्सा आता है। तो लिनफेंग अपने सपनों की एक डायरी उसे देखकर वहाँ से भाग जाती है। शियादी कार में बैठता है एंड उस डायरी को फेंक देता है। पर जब वो घर वापस आता है तो उस डायरी को देख रहा था, उसमें एक फ़ोटो थी। उस फोटो को देखकर फिर से उस डायरी को वो कचरे के डिब्बे में फेंक देता है। पर अगले ही दिन वो लिनफेंग का कोच बनने के लिए चला जाता है। जब वो उसे ये बात बताता है तो लिनफेंग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। शियादी उसे कहता है कि अब मैं तुम्हारा कोच हूँ, तो क्या तुम मुझे वो वीडियो दिखाओगी? तो वो कहती है कि हाँ क्यों नहीं, आप जितनी बार चाहे उतनी बार देख सकते हो। इतना कहते ही वो आगे कुछ काम करने के लिए चली जाती है। शियादी उस वीडियो को देखता है एंड उसको देखने के बाद परमानेंटली उसमें से डिलीट कर देता है। जब लिनफेंग वहाँ आती है तो शियादी कहता है कि इसमें तो कुछ भी नहीं है, वो वीडियो कहाँ गया? तो लिनफेंग कहती है कि अभी अभी तो यहाँ पर था, अचानक से कहाँ चला गया? तो शियादी उसे डांटने लगता है कि तुम कैसी लड़की हो, ऐसे तुम माउंटेनियरिंग करोगी, कैसे भी करके मुझे वो वीडियो चाहिए, उस वीडियो में हमारी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं, अगर वीडियो नहीं तो मैं तुम्हारा कोच नहीं। वो तो बड़ा ही खुश होकर जाने लगता है, पर चैनली आकर कहता है कि अगर तुम्हें वो वीडियो चाहिए तो वो हार्ड डिस्क में होगा। ये सुनकर शियादी वापस आता है एंड हार्ड डिस्क को ढूंढने लगता है, पर लिनफेंग उसे कहती है कि अब तो तुम हमारे कोच हो, तो तुम्हें ऐसे छोटे मोटे काम करने की ज़रूरत नहीं है। वो उसे लेकर कॉलेज में जाती है। वहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट ने अपना एक क्लब खोला था एंड वो बाकी नए स्टूडेंट को इनवाइट कर रहे थे कि वो उनके क्लब को ज्वाइन करे। लिनफेंग सबको कहती है कि अगर आप हमारे क्लाइंबिंग क्लब को ज्वाइन करते हो तो आपको शियादी का ऑटोग्राफ मिलेगा। शियादी तो ये सुनकर दंग रह जाता है। आगे वो उसे छत पर लेकर आती है। शियादी इतनी ऊंचाई को देखकर डरने लगता है। चांदली बैनर को चिपकाने के बाद चला जाता है, पर जाते टाइम वो दरवाज़ा बंद करके जाता है, जिसके कारण दरवाज़ा जाम हो जाता है। लिनफेंग जब शियादी को देखती है तो वो उसके पास आकर कहती है कि क्या तुम्हें कुछ हुआ है? वो उसे नीचे सीढ़ियों से लेकर जाने वाली थी, पर शियादी इससे डर रहा था। तो लिनफेंग समझ जाती है कि शियादी को ऊंचाई से डर लगता है। वो उसे इतना घबराते देखकर पानी देती है एंड नीचे चियानली को मदद के लिए बुलाती है। ये सीन यहीं पर ही कट होता है। अगले दिन लिन फेंग शियादी को मिलने के लिए बुलाती है। शियादी कहता है कि तुमने कहा था ना कि तुम मुझे वो डिस्क दोगी तो कहाँ पर है? वो कहती है कि हम तो यहाँ पर केबल कार में बैठने के लिए आए हैं। लिन फेंग ना शियादी का डर दूर करना चाहती थी, पर शियादी केबल कार का नाम सुनते ही डर जाता है एंड कहता है कि जिस काम के लिए तुम यहाँ पर आई हो वो जल्दी से करो। तो लिन फेंग उसे यूएसबी देती है तो वो कहता है कि मुझे ये यूएसबी नहीं चाहिए, मुझे हार्ड डिस्क चाहिए। तो लिनफेंग कहती है कि वो भी मैं तुम्हें दे दूंगी, वैसे मैं तुम्हारे लिए एक गिफ्ट लाई हूँ ताकि मैं तुम्हें प्रॉपरली सॉरी कह सकूँ। वो कहता है कि गिफ्ट वो मुझे नहीं चाहिए, अगर तुम्हें और कुछ काम नहीं है तो मैं तुम्हें घर पर छोड़ देता हूँ। वो उसे लेकर जा रहा था। रास्ते में लिनफेंग उसे ऊंचाई से ना डरने के नुस्खे बता रही थी। इससे तंग आकर शियादी उसे बीच रास्ते में ही छोड़ देता है। फिर वो रेडियो चालू करता है। रेडियो में न्यूज़ में बताया जा रहा था कि आजकल उसके इलाके में मर्डर और किडनैपिंग के केस सब बढ़ते जा रहे हैं। लिन फेंग टनल के रास्ते से अकेली गुजर रही थी तो कुछ लफंगे आकर उसे छेड़ने की ट्राई करते हैं, पर लिन फेंग उस पर कुछ ज़्यादा ध्यान नहीं देती तो वो लड़के वहाँ से चले जाते हैं। फिर लिन फेंग को लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है तो वो जल्दी जल्दी भाग रही थी, पर जब वो इंसान उसके कंधे पर हाथ रखता है तो लिन फेंग उसे पीछे से पटक देती है। पर वो देखती है कि ये तो शियादी है। आगे वो उसे माफ़ी मांग रही थी। शियादी कहता है कि मैं तुम पर चिल्लाया, लगता है कि इस बात का बदला तुमने बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से लिया। लिनफेंग उसे कहती है कि मेरे डैड बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, उसने मुझे सेल्फ डिफेंस के लिए ताइक्वांडो, जूडो, सैंडो ये सब कुछ सिखाया है। तो वो कहता है कि बस करो मेरी माँ, कितना बोलोगी। आगे वो दोनों किसी कन्वीनियंस स्टोर में खाना खा रहे थे। जिस तरह से लिन फेंग चॉकलेट खा रही थी तो शियादी को ये देखकर थोड़ा अजीब लगता है। लिन फेंग उसे कहती है कि बचपन से ही मेरे डैड ने मुझे एक लड़के की तरह पाला है। उन्होंने मुझे कहा कि गुड्डे गुड्डी से खेलना, चॉकलेट खाना ये सब तो लड़कियां करती हैं, पर मैं तो उसका बेटा हूँ। ये सुनकर शियादी को लिनफेंग पर थोड़ी दया आती है। वो उसे डॉम में छोड़ने के लिए आता है। जाते टाइम वो उसे कहता है कि मेरा गिफ्ट कहाँ है, तो लिनफेंग खुशी खुशी उसे उसका गिफ्ट दे देती है। जब लिनफेंग दीवार कूद कर आ रही थी तो उसका क्लासमेट शाफे उसे कहता है कि इतनी रात गए तुम किस लड़के से चैटिंग कर रही थी। लिनफेंग कहती है कि इससे तुम्हें क्या, वैसे हर बार शाफे तुम मुझे परेशान करने के लिए क्यों आ जाते हो।
वो उसे मारकर वहाँ से भाग जाती है। शाफिल चला रहा था तो गार्ड्स आकर उसे पकड़ लेते हैं। वो कहते हैं कि तुम इतनी रात गए यहाँ पर कर क्या रहे हो। शियादी घर आकर लेनफेंग का गिफ्ट देख रहा था, उसमें गॉगल्स थे। उस गॉगल्स को देखकर वो थोड़ा डर जाता है क्योंकि ये गॉगल्स ही सारे फसाद की जड़ है। सो गाइस, एपिसोड नंबर वन होता है यहीं पर ही ख़त्म। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो उसे लाइक करो और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करते जाओ।